आज की ये रेसिपी देने वाली है आपको टेस्ट के साथ साथ भरपूर हेल्थ बेनिफिट। तो जी हाँ, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ऐसे लड्डू जिन्हें खाकर आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी होगी और टेस्ट तो है ही, ऐसा टेस्ट कि आपसे हलवाई भी आकर इसकी रेसिपी को पूछेंगे। तो देखिए ये लड्डू देखिए किस तरीके से बना हुआ है, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट देने वाला। आँखों की रोशनी बढ़ाएगा, आपके शरीर की कमजोरी को दूर करेगा, सर्दी जुकाम से बचाएगा। काफ़ी सारी चीज़ें आपको इस लड्डू में मिलने वाली हैं जो इतना टेस्टी बनेगा कि मांग मांग कर बच्चे बड़े सब खाएंगे। तो चलिए आज आपके साथ ये लड्डू की रेसिपी शेयर करूंगी परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ, बहुत ही इजी तरीके से, जो आप फर्स्ट टाइम बना लेंगे बहुत आसान तरीके से। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। राधे राधे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जी मैं आ गई हूँ किचन में और मैं बनाने वाली हूँ आज लड्डू, क्योंकि फिर वही बात कि कृष्णा जाने वाला है दोबारा से, और मैं जब भी लड्डू बनाती हूँ जब कृष्णा आ जाता है। तो पहले मैंने बेसन के लड्डू की आपके साथ रेसिपी शेयर की थी जो कृष्णा गया था तभी एक महीने पहले। अब दोबारा से ये दशहरे पे आया था तो फिर मैं उसके लिए फिर से बना बना रही हूँ। तो अब की बार बोला मम्मा मेरे लिए aate ke laddu रखना, तो मैंने कहा ठीक है। तो aate ke laddu आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ ना, जो मैंने आपको बताया कि बहुत ही टेस्ट के साथ साथ हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होने वाले हैं, तो वही मैं शेयर कर रही हूँ। तो बस यहाँ पे आटा जो है मैं निकाल रही हूँ, छान रही हूँ। ज़्यादा दिन के लिए अभी नहीं जा रहा है, आ जाएगा दीपावली पे, तो फिर लड्डू भी मैं थोड़े ही बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ। अच्छा, मुझे ना किसी ने कमेंट किया था पिछली वाली <laughs> वीडियो में कि स्टोरी सुनाने में टाइम ख़राब होता है, तो मैंने कहा स्टोरी सुनाने में टाइम ख़राब नहीं होता, टाइम पास हो जाता है। <laughs> तो चलिए छोड़िए। तो यहाँ पे मैंने आटा छान लिया है और जो है मैं आटा आधा किलो आटा करीब लिया है मैंने। यहाँ पे मेज़रमेंट तो नहीं किया, लेकिन अंदाजे से मैंने आधा किलो लगभग आटा ले लिया है। अब चलिए तैयारी कर लेते हैं लड्डू बनाने की। तो मैंने कढ़ाई रख ली है गैस पर और यहाँ पे कृष्णा आ गया था, तो बोला मम्मा, अभी चाय बना के चुकी थी पहले ही, तो कृष्णा आ गया था, बोला मम्मा मुझे चाय दे दो। तो बस उसके लिए मैंने चाय गरम की है। अभी चाय बना के फिर मैं किचन में आई थी लड्डू बनाने के लिए, तो उसके लिए बस चाय छान रही है। और कृष्णा जो है कल चला जाएगा। किसी ने मुझे पूछा भी था कि कृष्णा गया, तो कृष्णा अभी कल चला जाएगा। ये दो तीन दिन के लिए ही आया था बस। और यहाँ पे बस उसके लिए चाय छान के मैं दे रही हूँ। और ये यानी क्या क्या बोले जा रहा था, बोले जा रहा था, कुछ ना कुछ कह रहा था, तो मैंने यहाँ पे म्यूट कर दिया है। मतलब आप लोगों से ही कुछ कह रहा था वो। आ, तो मैंने कहा चलो फिर वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, क्योंकि उसने बहुत कुछ बोला था आप लोगों से, तो मैंने म्यूट कर दिया यहाँ पे, क्योंकि फिर यही बात हो जाएगी ना कि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो चलिए तो जी यहाँ पे मैं कुछ चीज़ों की तैयारी कर रही हूँ, जैसे कि ये मैंने लिया है क्या, आप लोग बताइएगा कमेंट करके ये है क्या चीज़। तो ये मैं आपको आगे बताऊंगी कि ये है क्या चीज़। चलिए अभी तो मैं तैयार कर लेती हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स की। ड्राई फ्रूट्स आप जो भी डालना चाहें आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कुछ भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू और बादाम लिए हैं, लगभग एक मुट्ठी मैंने काजू लिए हैं और एक मुट्ठी मैंने बादाम लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने इतना लिया है। और ये जो काजू है ना, ये मतलब बड़ा वाला जो होता है ना, पूरा साइज़ वो है। आप इसकी जगह पे जो टूटा हुआ आता है वो भी ले सकते हैं, आधा आता है वो भी ले सकते हैं। तो इसको मैं ना कट करूँगी बादाम को। बादाम थोड़े से, वो सॉरी काजू मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए हैं। अब इसको आपको चाकू से कट कर लेना है। और चाकू से ही कट करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है कि जब लड्डू के बीच में एकदम क्रंची क्रंची बोलता है ना, वो ज़्यादा अच्छा लगता है, थोड़ा दिखाई भी देता है लड्डू के अंदर। तो मैं कट करूँगी इसको। आप चाहें तो क्या कर सकते हैं कि इसको थोड़ा सा दरदरा कूट भी सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है आप क्या करना चाहते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम इस तरीके से काजू और बादाम को कट कर लेते हैं। तो जी ये देखिए यहाँ पे मैंने काजू भी कट कर लिए और बादाम भी कट कर लिए। अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। यहाँ पे जो हमने ये ली है, अब बताती हूँ मैं है क्या चीज़। ये है काली मिर्ची तो नहीं है, ये है सफ़ेद वाली मिर्ची, इसको दखनी मिर्ची भी कहते हैं। ये ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए इसको मैं मिक्सी जार में डाल के इसको पीस लिया है। और अब हमें एक लेना है घी। तो यहाँ घी कितना लेना है, मैंने आधा किलो लगभग आटा लिया है और यहाँ उसके लिए मैंने पहले मैंने ढाई सौ ग्राम घी लिया है, यानी दो सौ पचास ग्राम घी मैंने ले लिया है। और इसको हम दो तीन बार में यूज़ करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले तो मैंने एक बड़ा चम्मच जो है घी लिया है पहले। उसमें क्या करना है, हमें जो हमने काजू और बादाम को डाला काट के रखा था ना, इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अच्छा, आप यहाँ पे खरबूजे की मिजी मिगी भी ले सकते हैं और आप यहाँ किशमिश भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं किशमिश बिना फ्राई करे डालूंगी क्योंकि फिर वो फ्राई करके ना थोड़ी मोटी मोटी फूल जाती है, तो थोड़ा ज़्यादा ही वैसा रखती है कि निकल के भागती है लड्डू में से। तो इसलिए मैंने किशमिश को भूना नहीं है, मैं ऐसे ही यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ फ़िलहाल में दो ही ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। तो अच्छे से इसको भून लेना, ज़्यादा डार्क कभी नहीं करना, इनको ध्यान रखिएगा। बस हल्का सा कलर चेंज हो जिससे कि क्रंची हो जाए और अच्छे लगते, इसका टेस्ट जब भूनते हैं ना तो बहुत अच्छा आता है लड्डू के अंदर। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से इनको फ्राई कर लिया, कलर आप देख सकते हैं डार्क नहीं किया है, हल्का सा हुआ है कलर। अब ये जो घी है ना इसको मैं निकाल लेती हूँ, क्योंकि इसमें क्या है ना जो कड़ थे काजू बादाम के थोड़े बहुत बारीक बारीक हो जाते हैं ना, वो अगर मैं इसमें आटा डाल देती साथ ही तो ये ये जल जाते और आटा जो है वो रहता तो थोड़ा जला जलने के कण कण दिखते लड्डू में, इसलिए मैंने उसको घी को अलग कर दिया है। अब मैंने यहाँ पे जो है जो घी लिया था उसमें से मैं अभी आधे से थोड़ा सा ज़्यादा घी यूज़ करूँगी। मैं ये घी ना दो तीन किस्तों में डालूँगी, इससे एक, एक क्या रहता है, एक आइडिया भी रहता है कि घी हमें कितना लग रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने ढाई दो सौ पचास ग्राम घी में से कुछ जब यूज़ किया और आधा से ज़्यादा मैंने अभी यूज़ किया। अब हम इसमें डाल देते हैं आटा।
तो आटा डालने के बाद में अब इसे हमें भूनना है। उसके बाद में जैसे जैसे हमें ज़रूरत लगती जाएगी हम घी डालते जाएंगे। तो अब इसको आपको भूनना है। गैस के फ्लेम को आपको ना बिल्कुल स्लो रखना है, बिल्कुल स्लो तो नहीं, थोड़ा सा स्लो से हाई कि हाँ कढ़ाई पे आपके थोड़ा सा गैस लगे, लो लगे। और यहाँ जो कढ़ाई ली है मैंने भारी तले की ली है, पहले आप ये देख लीजिए क्योंकि हल्की तले की कढ़ाई बिल्कुल भी ना लें। दूसरी बात, जो aate ke laddu होते हैं और बेसन के लड्डू, उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। बेसन जल्दी भुन जाता है, आटा थोड़ा देर में भुनता है और आटे में घी भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। जैसे कि मैंने पहले आपके साथ में बेसन के लड्डू की रेसिपी शेयर की थी, आधा किलो में मुझे 250 ग्राम घी ही लगा था, लेकिन इसमें थोड़ा सा मुझे घी ज़्यादा लगा। तो बताऊंगी मैं कितना लगा है। तो यहाँ पे और भी मैंने डाल दिया, देख सकते हैं अभी जो जो मैंने घी डाला था उससे मुझे कुछ भी नहीं लगा, थोड़ा थोड़ा मतलब हल्का ऐसा लगा था, बस पंजीरी भूनते हैं उस टाइप का हो गया था। तो फिर मैंने उसके बाद और भी घी डाल दिया है, जो भी बचा था वो सारा घी डाल दिया है। चलिए अब इसको डालने के बाद में अब फिर से हम इसको भूनेंगे, अच्छी धीमी आंच पे भूनेंगे, तेज़ आंच पे बिल्कुल भी ना भूनें, नहीं तो कलर चेंज तो बहुत जल्दी हो जाएगा तेज़ पे, लेकिन लड्डू का टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा, अच्छा नहीं आएगा और दूसरा कलर भी अच्छा नहीं आएगा। इसलिए आपको धीमी धीमी आंच पे इसको कलर चेंज होते हुए एकदम अच्छा सा कलर आ जाएगा। आप देखिएगा मेरे लड्डुओं का कलर इतना परफेक्ट आया था, ना ही तो वो मतलब डार्क डार्क एकदम डार्क भी नहीं हुआ था, एकदम लाइट भी नहीं था, बहुत ही प्यारा कलर था। यहाँ देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, घी अभी इसमें कसर है, थोड़ा सा मुझे और डालना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, इतना घी ही डाल करके भून लेते हैं, बाकी एक्स्ट्रा घी लगता है ना वो जब लड्डू बनाते टाइम डालते हैं, ऐसे भी डालते हैं, लेकिन मैं ऐसे नहीं डालती। मुझे घी वो थोड़ा सा पता नहीं क्यों कच्चापन लगता है, तो मैं हमेशा भूनते में ही डालती हूँ। तो आपको जैसा सही लगे तो आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं, अभी कम में भून लीजिएगा और बाद में आपको लगे एक लड्डू बांधते टाइम उतना ही ही आप डाल लें, ऐसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं धीमी धीमी आंच पर और भूनती जा रही हूँ। जैसे जैसे मैं भूनती जा रही हूँ वैसे वैसे ये घी रिलीज़ करता जा रहा है आटा, क्योंकि आटा बेसन ये एक ही चीज़ तरह से होते हैं। ये क्या करते हैं ना, पहले घी को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर जैसे जैसे भुनते जाता है वैसे वैसे घी को रिलीज़ करते जाते हैं। तो ये देखिए जैसे जैसे मैंने भूना और तो वैसे वैसे ही ये घी जो है वो रिलीज़ थोड़ा थोड़ा होने लगा है। लेकिन अभी यहाँ पे मैं आपसे एक चीज़ मिस हो गई, मैंने यहाँ पे ना लगभग 50 ग्राम के घी और ऐड किया था, जो कि क्लिप मुझसे मिस हो गई है। आपको सच्ची बताऊँ, मुझे कुल टोटल घी जो है यहाँ पे लगा है, आपको बताती हूँ, सही 300 ग्राम घी मुझे यहाँ पे लग गया है आधा किलो आटे में। मेज़रमेंट एकदम परफेक्ट है, आप देखिएगा लड्डू भी आप देखेंगे तो एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पे मुझे आधी किलो आटा में और जो है 300 ग्राम देसी घी लग चुका है। तो अब देखिए, अब जैसे जैसे भूनती जा रही हूँ वैसे वैसे घी रिलीज़ हो रहा है और ये ढीला होता जा रहा है। अब हमें क्या करना है, एक चम्मच घी लेना है, सिर्फ एक छोटी चम्मच लिया है, दो चम्मच सौंठ का पाउडर। हाँ जी, सौंठ का पाउडर यानी जिंजर पाउडर होता है वो, ड्राई जिंजर पाउडर, उसको हमें थोड़ा सा घी डाल के हल्का सा भून लेना है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है दो ही चम्मच जो हमने काली मिर्ची नहीं, वाइट वाली मिर्ची पीस के रखी थी ना वो। अब ये काम क्या करेंगे, देखिए जो वाइट मिर्ची होती है ना, ये जो दखनी मिर्ची होती है, ये आँखों की रोशनी के लिए बहुत बहुत अच्छी मानी जाती है। इससे आँखों की रोशनी बढ़ती है। अगर आप गाय के घी के साथ में इस जो दखनी मिर्ची को लेते हैं और साथ में थोड़ा सा मिश्री का पाउडर लेते हैं तो आपकी जो रोशनी है ना वो बढ़ने लग जाती है। और मेरे कृष्णा को आपको पता चश्मा लगा हुआ है तो मैंने इसलिए इसको ये डाल के दिया है। वैसे ये लोग नहीं खाते हैं, लेकिन लड्डू के बहाने ये खा लेंगे, पता भी नहीं चलेगा। अदरक का पाउडर जो है वो ठंडी आने वाली है, बच्चे बाहर रहते हैं, जैसे कि मेरा कृष्णा बाहर रहता है तो ये लगा रहता है कि सर्दी ज़ुकाम ना हो जाए, तो वो काम करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने गैस को बंद कर दिया था, उसके बाद हमने ये चीज़ें डाली क्योंकि फटाफट से भुन जाती हैं। अभी जो है हमने जो आटा भुन चुका है, बहुत अच्छा कलर आ गया था, इसको निकाल दिया एक परात में, इसको हम ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद में हम बनाएंगे लड्डू। देखिए यहाँ पे ये ठंडा हो गया है, एकदम प्रॉपर ठंडा नहीं करना, ये बात का ध्यान रखना है आपको। आपने जो है थोड़ा सहदा सहदा गुनगुना सा इसको रखना है, तब आप इसके लड्डू बनाएं। एकदम ठंडा कर लेंगे ना तो फिर एकदम सूखा सूखा हो जाएगा, लड्डू बनने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी क्योंकि अब थोड़ा थोड़ा मौसम जो है चेंज होने लगा है। अब उसके बाद में हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं इसमें पिसी हुई चीनी आप ले सकते हैं या बूरा जो होता है वो ले सकते हैं या तगार ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग आधा किलो से थोड़ा सा कम लिया है बूरा, क्योंकि कृष्णा बोला मम्मा थोड़ा कम मीठे रखना। मीठा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन देखिए मीठा उतना ही चलता है जितना कि आपने घी डाला है आटे में। अगर आप ज़्यादा घी डालेंगे तो मीठा भी ज़्यादा लग जाएगा, क्योंकि फिर लड्डू फिर ज़्यादा गीले गीले हो जाएंगे, और कम रखेंगे तो फिर लड्डू ड्राई ड्राई रहेंगे। इसलिए मीठा यहाँ आप इस स्टेज पे आप अपने हिसाब से डालिएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट भून के रखे थे वो रख डाल दिए हैं और डाल दी है मैंने किशमिश। इलायची का फ्लेवर मैं aate ke laddu में नहीं डालती हूँ, नहीं बेसन के में डालती हूँ, तो मैंने इलायची नहीं डाला है। इलायची आप डालना चाहें तो पसंद हो तो आप डाल सकते हैं। अब क्या करें, अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए खूब बढ़िया से, दोनों हाथों से रगड़ रगड़ के जो बूरा हमने डाला है वो और आटे के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेना है, रगड़ते हुए दोनों हाथों से, जैसे कि गुठली वगैरह ना हो। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से रगड़ लिया है और अब मैं बांध के देख रही हूँ लड्डू जो कि बहुत अच्छे से बंध पा रहे हैं। ये देखिए अभी अब मैं चाहूँ तो या थोड़ा सा मीठा मैं और एडजस्ट कर सकती हूँ और डाल सकती हूँ, लेकिन मुझे कम रखना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से लड्डू हमारे बंध पा रहे हैं और बहुत अच्छी शाइनिंग आ रही है लड्डुओं में। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और बताती हूँ, जैसे कि आपको लग रहा है कि इस तरीके आपने मीठा ज़्यादा डाल दिया है और लड्डू बंद नहीं पा रहे हैं, बिखरे बिखरे से हो रहे तो थोड़ा सा घी गरम करके गरम करके डालिएगा, ऐसे घी मत डालिएगा, अगर डालना चाहे तो थोड़ा सा घी गरम करके और वहाँ पे दो तीन चम्मच के करीब डाल दीजिएगा तो लड्डू बनने लग जाएंगे। अब यहाँ पे आपको देखिए मैं इस तरीके से दोनों हाथों में लड्डू लिया और कर किस कस कस किसको दबाया और इस तरीके से सेप लिया, गोल किया, हाथों में घुमाया और ये लड्डू गोल गोल बन जाएंगे। अगर आपसे गोल नहीं बनते हैं ना तो मैंने बेसन के लड्डू वाली रे, जो रेसिपी शेयर की थी ना, नहीं देखी तो देख लेगा, देख लीजिएगा। वहाँ मैंने एक बहुत अच्छी ट्रिक शेयर करी जिससे कि आपके लड्डू भी गोल गोल बन जाएंगे, ठीक है ना।
पो पो
देखो देखो फ्रेंड्स, मैं बना रही हूँ लड्डू, ठीक है। राघव का क्या है, जब मैं राघव से कोई वीडियो बनवाती हूँ ना, जैसे कहती हूँ राघव शूट कर दे, तो बस करता रहेगा, बस बस। तो मैंने ये मैंने कहा तू बस बस बहुत करता है वीडियो में, तो कहता है तो आप बस नहीं।
पो पो बस।
फिर भूल गया।
पो पो मम्मी पो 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 पो।
यहाँ पे जब तक मैं बना रही थी लड्डू और कृष्णा बना रहा था कॉफ़ी हम सब के लिए। कृष्णा बोला मम्मी कॉफ़ी पीनी है, तो मैंने कहा ऐसा है तू बना ले। तो बस वो यहाँ पे हमारे लिए कॉफ़ी तैयार कर रहा है और मैं बना रही हूँ वहाँ पे लड्डू। अभी मेरा किचन में ना काम फैला पड़ा है, बर्तन ढेर सारे पड़े हैं और अभी मेरी किचन साफ़ करने को भी पड़ी है। तो चलिए यहाँ पे जो है देख सकते हैं लड्डू मेरे बन चुके हैं और अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितने बढ़िया परफेक्ट कलर आया है लड्डुओं का। और ये लड्डू इतना टेस्टी लगता है, हेल्दी भी है। आप लोग भी ज़रूर से बनाइएगा अगर आपके बच्चे बाहर रहते हैं या आपके घर में किसी को परेशानी है या नहीं भी है तो भी, क्योंकि ये चीज़ें कभी भी ना नुकसान नहीं करती हैं, हेल्दी ही रहती हैं। तो यहाँ पे हमारे बढ़िया से लड्डू बन के तैयार हैं। अभी और एक्स्ट्रा थोड़े से बन गए थे, लेकिन मैं थोड़े ही बनाए, लगभग इससे मेरे एक सवा किलो के करीब लड्डू बन गया था इतनी चीज़ों में। तो यहाँ देखिए लड्डू का कलर एकदम बढ़िया, टेक्सचर बहुत ही बढ़िया सा, नहीं तो इसमें एकदम से जैसे ज़्यादा डार्क वाली खुशबू आती है वो भी नहीं आ रही है। बहुत ही बढ़िया लड्डू बन के तैयार हुआ। आप लोग भी ज़रूर से इसको ट्राई करना, बनाइएगा घर पे और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लड्डू की रेसिपी मेरी कैसी लगी। तो चलिए मैं आपको ना एक बार तोड़ के दिखाती हूँ कि लड्डू कितना अच्छा लग रहा है। और जिसमें जो ड्राई फ्रूट हमने डाले हैं ना, आप ऐसे भी डाल सकते हैं बिना भूने, लेकिन ये भून के हम डालते हैं ना फ्राई करके, तो इसमें एक अलग ही टेस्ट आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लड्डू का टेक्सचर कितना अच्छा है, ना ही तो बहुत ज़्यादा ड्राई है, ना बहुत ज़्यादा लूज़ है कि एकदम घी से निकल रहा है, ना ही ऐसा है कि सूखा सूखा सा। तो जी मैंने यहाँ पे बना लिए हैं लड्डू, ये देखिए कृष्णा के लिए, कल जाएगा कृष्णा सुबह। और जब तक मैं लड्डू बना रही थी तब तक कृष्णा जो है बना के ले गया के आ गया है कॉफ़ी, और राघव बाबू पी रहे हैं। और कृष्णा अभी दिखाती हूँ आपको, बैक कैमरे से इधर ही बैठा है, कॉफ़ी बना के लाया है।
मुझे कैमरे से।
ये देखो <laughs> चलिए जी, कॉफ़ी पी लीजिए आप लोग भी। और रात के कितने बज रहे हैं? पौने ग्यारह, उत्तरी का पौने ग्यारह बज गए हैं। अभी पता है मेरे बर्तन पड़े हैं, किचन विचन तो मैंने साफ़ कर दी, बस बर्तन रह गए हैं। मैंने कहा पहले लड्डू बना लेती हूँ क्योंकि सुबह ये निकलेगा सात सात सवा सात साढ़े सात पर निकल जाएगा। हाँ।
गुस्सा आती है, मैं इसको फ़ोन पे लगा दी।
<laughs> तो बस जी लड्डू थोड़े से वैसे हो जाएंगे तब इनको मैं पैक करूँगी। बाकी इसका बैग वैग सब लग चुका है। और आप भी कॉफ़ी पी लीजिए।
और दही।
बर्तन पड़े हैं अभी, पौने ग्यारह बज गए हैं, पता है बर्तन साफ़ करने हैं मुझे अभी।
उन्होंने।
<laughs> हम कॉफ़ी पी लेते हैं, उसके बाद बर्तन साफ़ करेंगे। और इस वीडियो का भी अभी करती हूँ मैं एंड। मिलती हूँ आपसे कल एक नई सी ब्लॉग नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Hare Krishna, Radhe Radhe, thanks for watching.